हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों का फिर से स्वागत है। और हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कर रहे थे और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में लास्ट क्लास तक हम लोगों ने डायपोल पढ़ रखा था। और डायपोल हम लोग क्या डिस्कस कर रहे थे कि कोई किसी डायपोल को अगर हम एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में डाल दें, उसको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दें, तो उस पर क्या क्या घटनाएँ घटती हैं, ठीक है ना। तो उस पर क्या लगता है, बेसिकली कपल लगने लगता है, ठीक है ना। और कपल के बारे में हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था कि कपल किसे बोलते हैं। अगर नेट फोर्स जीरो हो और नेट टॉर्क जीरो नहीं हो तो उसको फेनोमेना को कपल बोलते हैं, ठीक है ना। फिजिक्स का एक टर्म है, टेक्निकल वर्ड है कपल। और उस पर टॉर्क कितना लगता है ये भी हम लोग प्रूफ कर चुके थे लास्ट क्लास तक। तो अगर किसी भी डायपोल को अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते हैं तो उस पर टॉर्क जो लगता है, टॉर्क जो लगता है वो लगता है पी क्रॉस ई, ये उस पर टॉर्क लगने लगता है, ठीक है ना। और टॉर्क का डायरेक्शन भी हम लोग देख चुके थे। आज बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे कि एनर्जी स्टोर्ड इन डायपोल। अगर हम, अगर मान लीजिए कि ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड है और इसमें किसी डायपोल को रख दिया गया है, डायपोल को रख दिया गया, ये पी वेक्टर हम मान लेते हैं, डायपोल को रख दिया गया, तो इसके पास कितनी एनर्जी इसके पास है, ठीक है ना। तो सबसे पहले बात ये है कि इसके पास एनर्जी आई कहाँ से। कोई काम किया होगा, वो थका होगा, उसकी एनर्जी इसमें गई होगी, यही हो रहा होगा ना। एनर्जी किसी के पास कैसे आता है, एनर्जी ट्रांसफ़र होता है ना, एनर्जी इसके पास खुद से क्रिएट तो होता नहीं है, तो किसी दूसरे मीडियम से इसमें ट्रांसफ़र हो रहा होगा। तो कौन इस पे काम कर रहा होगा, तो कोई काम कर रहा होगा, इसको ऐसे रखा होगा, उसके बाद उसको ढकेल करके ले जा रहा होगा, यानी फील्ड के अगेंस्ट काम कर रहा होगा, तो वो थक रहा होगा वो एजेंट, और इसमें एनर्जी स्टोर हो रहा होगा। तो हम ये मान लेते हैं कि थीटा पर जा करके, थीटा पे जा करके डी थीटा का, डी थीटा का हम बेसिकली एक छोटा सा एंगल मान लेते हैं, ठीक है ना। तो ये बताओ कि टॉर्क किस पे कितना लग रहा है, तो टॉर्क लग रहा है पी साइन थीटा, ये लगता है ना टॉर्क। और वर्क डन क्या हो जाएगा, वर्क डन अगर हम इसको ढकेल के ले जा रहे हैं, ठीक है ना, ढकेल के ले जा रहे हैं, थीटा पर हम डी थीटा का एक छोटा सा एंगल मान लिए, हम क्या करेंगे, integration torque into D theta ये लिख लेंगे और इसको हम लोग इंटीग्रेट कर देंगे, तो वर्क डन क्या हो जाएगा।
टॉर्क क्या लिख सकते हैं, P sine theta D theta. और कहाँ से कहाँ तक हम ले जा रहे हैं, हम मान लेते हैं कि थीटा वन से थीटा वन से थीटा टू तक ले जा रहे हैं, ठीक है ना। तो क्या आ जाएगा इसके बाद हम करेंगे तो वर्क डन क्या आ जाएगा, पी तो कांस्टेंट है तो बाहर इसको कर देते हैं, पी इंटीग्रेशन थीटा वन से theta two sine theta D theta. तो वर्क डन कितना आ जाएगा, पी, और ये क्या हो जाएगा, साइन थीटा का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा बताओ, साइन थीटा का इंटीग्रेशन, साइन थीटा का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, माइनस कॉस थीटा, और कहाँ से कहाँ तक लिमिट है, थीटा वन से थीटा टू। आ रही बात समझ में। अब उसमें हम पुट कर देंगे लिमिट, तो क्या आ जाएगा, वर्क डन आ जाएगा P cos theta one, cos theta one minus cos theta two, ठीक है ना। और अब यहाँ पे ये ध्यान देने वाली बात है कि work done by work done को हम क्या लिख सकते हैं, वर्क डन को क्या लिख सकते हैं, माइनस डेल्टा यू लिख सकते हैं ना, माइनस डेल्टा यू यानी कि U one minus U two बराबर P cos theta one minus cos theta two. और हम इसमें एज्यूम करते हैं, ठीक है ना, क्योंकि एक वेरिएबल हमको पता रहेगा तभी तो दूसरा हम निकाल पाएंगे। तो पोटेंशियल एनर्जी हम क्या एज्यूम कर लेते हैं कि 90 डिग्री पर एट 90 डिग्री यू बराबर जीरो, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम U one minus zero assume कर लेते हैं, तो पी क्या हो जाएगा, U one minus U two बराबर P cos theta one minus cos theta two, सही लिखे हैं ना हम, ठीक है। और वर्क डन को क्या लिख सकते हैं, minus delta U, minus delta U को क्या लिख सकते हैं, U one minus U two, सब कुछ सही है। अब इसमें हम जीरो पुट कर रहे हैं, ठीक है ना, तो जीरो पुट कर रहे हैं, कुछ मिस्टेक हो गया है क्या, देखो तो क्या हो जाएगा, sine theta D theta, theta one से थीटा टू, ठीक है। टॉर्क, अच्छा यहाँ पे क्या हो जाएगा, टॉर्क किधर लग रहा है ये बताओ, टॉर्क किधर लग रहा है, टॉर्क लग रहा है अंदर के तरफ, ठीक है ना, टॉर्क लग रहा है अंदर के तरफ और डी थीटा है बाहर के तरफ, तो वर्क डन क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस के साथ आ रहा होगा ना, वर्क डन क्या आ जाएगा माइनस के साथ आ रहा होगा, आ रही बात समझ में, माइनस के साथ वर्क डन आ रहा होगा, यहाँ पे माइनस लगा देते हैं।
तो कितना हो जाएगा, यहाँ माइनस आ जाएगा, यहाँ पे भी माइनस आ जाएगा, ठीक है ना। और माइनस आ जाएगा तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, पहले हम इसको लिख देते हैं U one minus U two बराबर P cos theta two minus cos theta one. अब क्या कर देंगे हम, एट 90 डिग्री यू बराबर जीरो एज्यूम कर ले रहे हैं। क्या कर रहे हैं हम, बेसिकली इसको एज्यूम कर रहे हैं, एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है ना। अब इसमें हम मान लेते हैं यू टू को जीरो मान लेते हैं, तो U one is equal to P और क्या हो जाएगा माइनस कॉस थीटा वन, क्या हो जाएगा माइनस, क्योंकि 90 डिग्री पर जीरो हो जाता है ना, यहाँ पे 90 डिग्री पुट कर दो तो जीरो आ जाएगा, और यू टू को हम जीरो माने हुए हैं, ठीक है ना, तो क्या आ जाएगा माइनस कॉस थीटा वन। इसको क्या बेसिकली जनरलाइज फॉर्मूला क्या लिख सकते हैं, यू बराबर minus P E cos theta, तो क्या हो जाएगा यू बराबर माइनस पी डॉट ई। ये फॉर्मूला निकल के आया, देख लो क्या आया, potential energy minus P dot E. और ये तभी होगा जब हम लोग 90 डिग्री पर क्या एज्यूम करके चल रहे हैं, पोटेंशियल एनर्जी को जीरो एज्यूम कर रहे हैं, ठीक है ना। लिख लो इसको। और यहाँ पे ये, ये ध्यान रखो कि हम माइनस हम क्यों लगाए हुए, माइनस इसलिए लगाए हुए हैं कि क्या होता है, जैसे देखो वर्क डन है, वर्क डन क्या होता है, एफ डॉट डी एस होता है ना, एफ डॉट डी एस यही होता है ना वर्क डन। अगर मान लो डिस्प्लेसमेंट ऑफ फोर्स में एंगल 180 का है तो वर्क डन क्या आ जाएगा, माइनस एफ डी एस आ जाएगा। अगर थीटा बराबर पाई है तो वर्क डन क्या हो जाएगा, F minus F D S, ये आ रहा होगा। वैसे ही इस समय पे क्या है कि जो टॉर्क का डायरेक्शन है, टॉर्क का डायरेक्शन, टॉर्क का डायरेक्शन अंदर के तरफ है। देखो पी क्रॉस ई करते हैं ना, तो टॉर्क का डायरेक्शन क्या है, टॉर्क का डायरेक्शन क्या है, वो अंदर के तरफ है। अरे बात समझ में, टॉर्क का डायरेक्शन अंदर के तरफ है और थीटा का डायरेक्शन, थीटा का डायरेक्शन, डी थीटा का डायरेक्शन बाहर के तरफ है, डी थीटा का डायरेक्शन बाहर के तरफ है, इसीलिए 180 का एंगल बन रहा है और 180 का एंगल बन रहा है तो माइनस के साथ ये आ रहा होगा। अरे बात समझ में, लिख लो इसको।
आई थिंक लिख लिए होंगे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो बेसिकली कुल मिला जुला के बात क्या है, तो कुल मिला जुला के ये बात है कि अगर किसी डाइपोल को, अगर किसी डाइपोल को किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया है, ठीक है ना, और ये डाइपोल थीटा एंगल बना रहा है, तो इस पे टॉर्क कितना लग रहा होगा, इस पे टॉर्क लग रहा होगा पी क्रॉस ई, ये टॉर्क लग रहा होगा। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट बात ये रहा, पहली इम्पोर्टेंट बात ये रही, ठीक है ना। और क्या, इसके पास एनर्जी कितनी है, एनर्जी क्या है, यू, यू को एनर्जी के लिए हम रिप्रेजेंट करते हैं, तो यू क्या लिख लोगे, तो ये हो जाएगा माइनस पी डॉट ई। और ये तभी होगा जब हम क्या कर रहे होंगे, एज्यूम कर रहे होंगे एट 90 डिग्री यू बराबर जीरो। जब हम पोटेंशियल एनर्जी को 90 डिग्री पर जीरो मान रहे होंगे तब इस थीटा एंगल पर पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा माइनस पी डॉट ई। अरे बात समझ में, ये दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट फार्मूला रहा। और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट फार्मूला ये है, work done by field. Work done by field क्या हो जाएगा, P cos theta two minus cos theta one. अरे बात समझ में, सबसे इम्पोर्टेंट फार्मूला जो थर्ड नंबर पे ये है। और फोर्थ इम्पोर्टेंट बात क्या हो जाएगा, work done by agent, external agent, ये क्या हो जाएगा, P cos theta one minus cos theta two. अरे बात समझ में, cos theta one minus cos theta two.
तो चार इंपॉर्टेंट बातें अगर किसी डाइपोल को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया जाता है तो ये है, ठीक है ना, लिख लो इनको। अगर कुछ भी याद ना रहे और सिर्फ ये फॉर्मूला याद रहे हमको तो हमारा काम एग्जाम में चल सकता है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमारा काम बस इतने से ही है, ठीक है ना। तो इन सबको कंठस्थ रूप से याद होनी चाहिए, ठीक है ना। अगर डाइपोल को टैकल करना है तो ये सारा फॉर्मूला ढंग से याद होना चाहिए। और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इससे बनता है। ये जो अभी बोर्ड पे तुम लोग जो भी बातें देख रहे हो ये समझ लो फाइव स्टार पॉइंट्स है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना। तो कैसे भी करके इसको भूलना नहीं है, ठीक है ना। चलो अब इस पर हम कुछ सवाल ले लेते हैं ताकि ये कॉन्सेप्ट सेटल्ड हो जाए तुम्हारे दिमाग में। तो सवाल क्या है ये कि एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में डाइपोल रखा गया है जो पहले सिचु-, सिचुएटेड ऐसे था, फिर क्या हो गया, ऐसे आ गया, ठीक है ना। कितने डिग्री पर पहले था, पहले था 53 डिग्री पर, उसके बाद 37 डिग्री पर। अरे बात समझ में। और कैसे घूम रहा है, ऐसे आ रहा है। तुमको क्या बता देना है, work done by field, work done by field क्या होगा ये बताना है। तो क्या फॉर्मूला हम पढ़ चुके हैं वर्क डन बाय फील्ड का, वर्क डन बाय फील्ड का फॉर्मूला हम डायरेक्ट जानते हैं, P cos theta two minus cos theta one, यही पढ़ रखे हैं हम लोग ना। तो डायरेक्ट अप्लाई कर दो, क्या हो जाएगा, पी ई कॉस थीटा टू, ये हो गया थीटा टू, ठीक है ना, और ये हो गया थीटा वन। तो बताओ पी कॉस थीटा टू यानी कॉस सैंतीस डिग्री cos 37 degree minus cos 53 degree. इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, हमारा आंसर आ जाएगा। तो क्या हो जाएगा work done, P cos 37 degree क्या हो जाएगा, कॉस 37 डिग्री यानी four by five, cos 53 degree three by five, तो क्या हो जाएगा पी, और ये हो जाएगा पी बटे पाँच, हमारा आंसर आ जाएगा। लिख लो इसको, पी बटे पाँच यानी P by five is the right answer, ठीक है ना, लिख लो इसको। अगर इसी सवाल में ये पूछा जाता work done by external agent, तो क्या हो जाता, इसका उल माइनस के साथ हो जाता है, यानी कि P cos theta one minus cos theta two, तो आंसर क्या आता है यहाँ पे माइनस पी बटे पाँच, ठीक है, लिख लो इसको। फिर हम लोग अगले सवाल पे चलते हैं। चलो अगला सवाल हम लोग देखते हैं। अगर मान लो एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में एक डायपोल को रखा गया है, ठीक है ना, और ये थीटा एंगल बना रहा है, आ रही बात समझ में, और थीटा है तिरपन डिग्री, ये है 53 डिग्री, ठीक है, और इसको यहाँ से रिलीज कर दिया गया, तो रिलीज किया जाएगा तो ये किधर भागेगा, ऑब्वियस है कि ये इस तरीके से होगा, तो रिलीज करते ही ये इधर भागना शुरू कर देगा, यानी ये रोटेट होना शुरू कर देगा और इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में अपने आप को अलाइन करना चाहता है। आ रही बात समझ में? तो रोटेशन जो है वो फ्री रोटेशन है।
क्योंकि हम इसको पकड़ के रखे हैं और इसको छोड़ दिए तो फ्री ही तो रोटेट हो रहा है ना, सेंटर ऑफ मास के अबाउट फ्री रोटेशन हो रहा है। तो ये बताना है कि मीन पोजीशन पे ओमेगा इसके पास कितना होगा। Find, find angular velocity at mean position. Mean position का मतलब क्या हुआ कि जब ये, जब ये यहाँ आ, आएगा तो इसके पास क्या होगा, एक एंगुलर वेलोसिटी भी तो होगी, तो यही ओमेगा बता देना है जब ये थीटा जीरो बना रहा होगा। यानी कि बेसिकली हम क्या पूछना चाहते हैं, ओमेगा एट थीटा बराबर जीरो डिग्री, यही बेसिकली हम पूछना चाह रहे हैं ना। ओमेगा कितना होगा जब थीटा जीरो होगा, तो इस पे क्या लगा रहे होगे, तो बेसिकली हम लोग एनर्जी कंजर्वेशन लगा सकते हैं, ठीक है ना। Applying conservation of mechanical energy, तो क्या हो जाएगा, you I plus के आई बराबर यू एफ प्लस के एफ। तो ये बताओ इनिशियल एनर्जी इसके पास कितना होगा, इनिशियल एनर्जी बताओ इसके पास कितना होगा। तो इनिशियल एनर्जी हम लिख देते हैं direct minus P three by five. Energy क्या होता है, तो माइनस पी कॉस थीटा होता है, यही होता है ना, माइनस पी डॉट ई यानी minus P cos theta. Cos तिरपन डिग्री कितना हो जाएगा, ये पोजीशन इनिशियल है और ये पोजीशन फाइनल है, तो इनिशियल पे पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, कॉस 53 डिग्री यानी थ्री बाई फाइव। और काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा ये बताओ, तो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा जीरो, क्योंकि यहाँ से क्या किया गया है, रिलीज्ड, यहाँ से छोड़ दिया गया। तो रिलीज्ड का मतलब क्या होता है कि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जीरो है। अब फाइनल पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा, तो जब थीटा जीरो हो जाए, यहाँ पे क्या है, थीटा है जीरो, तो थीटा जीरो पर कॉस थीटा लिख लो, थीटा जीरो पर पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाता है, माइनस पी हो जाता है ना, माइनस पी।
अब काइनेटिक एनर्जी इसके पास क्या है? तो बेसिकली जो डाइपोल है वो ट्रांसलेशनल मोशन परफॉर्म नहीं कर रहा है, यहाँ पे प्योर रोटेशनल मोशन हो रहा है, और रोटेशनल मोशन में जो काइनेटिक एनर्जी इन्वॉल्व होता है वो उसका फॉर्मूला क्या है, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर है। अगर ट्रांसलेशनल मोशन हो रहा हो तो उसमें काइनेटिक एनर्जी जो इन्वॉल्व है उसको क्या बोलते हैं, हाफ एम वी स्क्वायर। अगर प्योर रोटेशनल है तो क्या बोलेंगे, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। क्या बोलेंगे हम लोग, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। अब यहाँ से हम क्या कर रहे होंगे, ओमेगा की वैल्यू फाइंड आउट कर रहे होंगे। तो ओमेगा की वैल्यू कितनी आ जाएगी ये बताओ। ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी root four by five P बटे आई। आई क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है ना, लिख लो इसको, यही हमारा आंसर हो जाएगा। आई क्या है, moment of inertia. I think समझ में आ गया होगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। और अगला टॉपिक जो हम लोग का रहेगा उस मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है ना, नीट और मेंस दोनों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वो टॉपिक है सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जो टॉपिक काम में आता है वो है गॉस लॉ, ठीक है ना। टॉपिक का नाम लिख देते हैं गॉस लॉ, ठीक है ना। अब इस पे हम लोग डिस्कशन शुरू कर रहे होंगे। गॉस लॉ अब हम लोग का नया टॉपिक स्टार्ट हो गया है, ठीक है ना। और डाइपोल से हम लोग आगे बढ़ चुके हैं और देखते हैं कि गॉस लॉ आखिर है क्या, ठीक है ना। तो इसमें सबसे पहली बात ये है कि हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे एरिया वेक्टर पे। एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। तो सर जो एरिया हो सकता है किसी ऑब्जेक्ट का, किसी ज्योमेट्रिकल ऑब्जेक्ट का, या तो वो टू डी हो सकता है या तो वो थ्री डी हो सकता है, ठीक है ना। एरिया या तो टू डी पिक्चर्स का, टू डी ऑब्जेक्ट्स का हो सकता है। टू डी में क्या हो जाएंगे, रेक्टेंगल, स्क्वायर, ट्रापेजियम, अरे बात समझ में, रोम्बस, ये सब क्या है, टू डी फिगर्स हैं। और थ्री डी क्या हो जाएंगे, थ्री डी हो जाएंगे स्फेयर, और क्या हो जाएगा, सिलेंडर। टू डी के लिए एग्जांपल लिख देते हैं, स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, ट्रापेजियम, ईटीसी। और three D pictures, three D objects क्या क्या हो सकती हैं, वो हो सकता है स्फेयर्स, सिलेंडर, ईटीसी, ठीक है ना। तो एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी है, यानी कि एरिया को अगर हम डिनोट कर रहे होंगे इस तरीके से डिनोट करेंगे, एरिया वेक्टर बराबर मॉड ऑफ ए और डायरेक्शन ऑफ ए। ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन किसी भी वेक्टर को अगर लिखने का है तो वो क्या होता है कि वेक्टर को लिखने में उसमें क्या-क्या दो चीज़ें समाहित होनी चाहिए। एक तो उसका मैग्नीट्यूड जो इक्वेशन लिख रहे हैं वो डिफाइंड कर रहा हो, और दूसरी बात कि जो इक्वेशन हम लिख रहे हैं उससे डायरेक्शन का भी पता चल रहा हो। अरे बात समझ में। तो टू डी पिक्चर्स जो भी हैं, ठीक है ना, जैसे मान लो एक स्क्वायर ले लेते हैं, स्क्वायर प्लेट, ठीक है ना, जिसका साइड ए है, एक स्क्वायर प्लेट ले लिए जिसका साइड ए है और हमको वेक्टर लिखना है, एरिया वेक्टर लिखना है। तो सबसे पहली बात ये बताओ कि इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, मैग्नीट्यूड तो ए स्क्वायर हो जाएगा ना, ठीक है। अब इसका डायरेक्शन हम कैसे डिसाइड करेंगे, तो डायरेक्शन के लिए एक कन्वेंशन है, ठीक है ना, और कन्वेंशन क्या बोलता है कि हम एरिया वेक्टर का डायरेक्शन हम हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर ले रहे होंगे। तो किसी भी टू डी ऑब्जेक्ट का दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन हो सकता है ना। जैसे मान लो कि मेरा ये पाम है, तो पाम हमेशा two D two D picture है, टू डी फिगर है, तो इस पे एक डायरेक्शन ये हो सकता है बाहर के तरफ और एक डायरेक्शन क्या हो सकता है अंदर के तरफ। जैसे ये एक बोर्ड है तो बोर्ड भी टू डी पिक्चर है, ठीक है ना। तो ये बोर्ड के परपेंडिकुलर कितने डायरेक्शन हो सकते हैं, तो एक हो सकता है नॉर्मल आउटवर्ड और दूसरा हो सकता है नॉर्मल इनवर्ड। तो किसी एक को तुम अपने क्वेश्चन में डायरेक्शन कंसीडर कर सकते हो और उस क्वेश्चन में तुमको पूरे क्वेश्चन तक उस डायरेक्शन के साथ स्टिक होना पड़ेगा। यानी कि एक बार क्या करोगे, डायरेक्शन कंसीडर कर लो दोनों में से कोई एक, और पूरे क्वेश्चन में उसके साथ चिपके रहो। यानी कि पूरे क्वेश्चन में तुम उसी को एरिया वेक्टर का डायरेक्शन मान रहे होगे। हो सकता है कि अगले क्वेश्चन में तुम किसी दूसरे वाले डायरेक्शन को एरिया वेक्टर का डायरेक्शन मान लो, लेकिन जिस क्वेश्चन में तुम एक बार डिसाइड कर दिए तो उसी के साथ तुमको बने रहना होगा, ठीक है ना। तो हम ये मान लेते हैं कि एरिया वेक्टर का डायरेक्शन, जैसे हम इसको ऐसे मान लेते हैं, इसको ऐसे मान लेते हैं कि ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और ये हम मान लेते हैं जेड एक्सिस है। जेड एक्सिस किधर है, बाहर के तरफ। और हम ये मान लेते हैं कि एरिया वेक्टर का डायरेक्शन हम मान लेते हैं बाहर के तरफ, बाहर के तरफ है। तो बेसिकली हमको क्या लिखना होगा, अगर हम एरिया वेक्टर लिख रहे हैं, एरिया वेक्टर लिख रहे हैं तो मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा ए स्क्वायर, और डायरेक्शन क्या हो जाएगा के कैप, डायरेक्शन क्या हो जाएगा के कैप। आ रही बात समझ में? बेसिकली एरिया वेक्टर को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है, ठीक है ना। लिख लो इसको। तो ये तो रहा टू डी ऑब्जेक्ट्स के लिए एरिया वेक्टर को लिखने का तरीका, ठीक है ना। अब थ्री डी ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे मान लो एक स्फीयर ले लेते हैं, ये क्या है, आर रेडियस का एक स्फीयर है।
ठीक है ना, आर रेडियस का एक स्फीयर है, ठीक है सर। ये बताओ एरिया वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा four pi R square. Surface area यही होता है ना, किसी भी स्फीयर का surface area four pi R square. ये एलिमेंट्री क्लासेज में तुम लोग पढ़े भी होगे, छोटे क्लासेज में, ठीक है, नाइन्थ में आई थिंक नाइन्थ या टेंथ में वॉल्यूम एंड एरियाज हुआ करता था, उसमें ये याद भी किए होंगे, अगर याद नहीं होगा तो यहाँ पे देख लो अच्छे से, और ये सब याद रहनी चाहिए, ठीक है ना। अब कोई बोले कि इसका डायरेक्शन क्या होगा, अगर ये थ्री डी ऑब्जेक्ट है तो एरिया वेक्टर का डायरेक्शन क्या हो रहा होगा, तो area vector three D objects के लिए हमेशा डायरेक्शन जो होगा वो नॉर्मल आउटवर्ड होगा। Area vector direction is always normal outward for three D objects, ठीक है ना। लिख लो इन बातों को। तो एरिया वेक्टर का डायरेक्शन अगर हमको नॉर्मल आउटवर्ड, तो ये क्या हो जाएगा, ये एरिया वेक्टर का डायरेक्शन हुआ, ये एरिया वेक्टर का डायरेक्शन, देख रहे हो ना, ये सब एरिया वेक्टर का डायरेक्शन हुआ, क्योंकि हम सरफेस पर क्या कर रहे हैं, नॉर्मल डाल रहे हैं, और सारा जो है वो इसके सेंटर से पास कर रहा होगा। ऑब्वियस है कि अगर हम किसी भी स्फीयर के सरफेस पे नॉर्मल डालते हैं तो वो उसके सेंटर से ही पास करता है। आ रही बात समझ में? तो किससे पास होना चाहिए, नॉर्मल सेंटर से पास होना चाहिए और सरफेस के परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो लिख लो इनको, area vector direction is always normal outward for three D objects. एक और देखते हैं, सिलेंडर का इसमें देख लेते हैं एग्जाम्पल। मान लो एक सिलेंडर है, जो कि आर रेडियस का है और हाइट क्या है, एच। तो इसमें एक चीज़ ये बताओ कि ये जो सिलेंडर है वो किससे, कितने एरियाज से मिलके बना है। तो सर दो फ्लैट एरिया है सर्कल और एक क्या है, कर्व्ड सरफेस एरिया है। दो फ्लैट सरफेस एरिया है और एक कर्व्ड सरफेस एरिया है, ठीक है ना। यानी कि इसके पास तीन सरफेस है। क्या है, एक सिलेंडर के पास थ्री सरफेसेज, दो तो फ्लैट है और एक कर्व्ड है। तो जो दो फ्लैट हैं उनका एरिया कितना हो जाएगा, तो उनका एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, इसका भी हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। और इसका क्या हो जाएगा, जो कर्व्ड सरफेस एरिया है उसका एरिया कितना हो जाएगा, तो उसका हो जाएगा टू पाई आर एच। अरे बात समझ में, टू पाई आर एच। तो बेसिकली अगर हम इस सरफेस की बात हो तो इस पे परपेंडिकुलर किधर हो जाएगा, तो इस पे perpendicular normal outward, normal outward यानी बाहर के तरफ, इनवर्ड नहीं। अगर ये थ्री डी पिक्चर है तो एक तो अंदर के तरफ भी हो सकता है ना डायरेक्शन, लेकिन बाहर के तरफ कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर। और इसके लिए क्या हो जाएगा, normal outward pi R square. और इसके लिए कितना हो जाएगा, कर्व्ड सरफेस एरिया है ना, तो कर्व्ड सरफेस एरिया के लिए ये डायरेक्शन हो जाएगा और कितना हो जाएगा, टू पाई आर एच। इसके लिए कित-, किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, टू पाई आर एच। अरे बात समझ, तो इस तरीके से हम एरिया वेक्टर डायरेक्शन हम डिसाइड कर रहे होंगे। हमेशा क्या होगा, सबसे पहले ये डिसाइड करेंगे कि कितने सरफेसेस से मिलके ये बना है। ये तीन सरफेस से मिलके ये बना है। और स्फीयर क्या हुआ करता था, उस वहाँ पे दो सरफेस, एक ही सरफेस था ना, जो स्फीयर था वो एक ही सरफेस था, और यहाँ पे तीन सरफेस है, तो दो तो फ्लैट है और एक कर्व्ड है। और डायरेक्शन के लिए हम क्या डिसाइड करेंगे कि नॉर्मल आउटवर्ड एक एरो डिसाइड कर देंगे और वो एरिया वेक्टर डायरेक्शन शो कर रहा होगा। लिख लो इनको, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
अगला है क्यूब, ठीक है ना, अगला है क्यूब को भी देख लेते हैं। अब ये कोई पूछे कि बताओ ये कितने सरफेस से मिलके बना हुआ है, तो बेसिकली ये सिक्स सरफेसेस से मिलके बना हुआ है। तो टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, टोटल सरफेस एरिया कितना हो जाएगा, सिक्स ए स्क्वायर। लेकिन सरफेसेस कितने हैं इसके पास, सिक्स सरफेस है, ठीक है ना। कितने सरफेस हैं इसके पास, टोटल सिक्स सरफेसेस, और छह सरफेस जो है वो स्क्वायर है। तो एरिया वेक्टर किधर हो जाएगा, एरिया वेक्टर इस सरफेस के लिए इधर के तरफ हो जाएगा, आ रही बात समझ में। इस सरफेस के लिए एरिया वेक्टर इधर के तरफ हो जाएगा, इस सरफेस के लिए जो नीचे वाला है उसके लिए एरिया वेक्टर किधर हो जाएगा, नीचे के तरफ हो जाएगा। इस सरफेस के लिए किधर हो जाएगा, इधर के तरफ हो जाएगा एरिया वेक्टर, और आगे वाले के लिए बाहर हो जाएगा। इस तरीके से एरिया वेक्टर हम लोग डिसाइड कर रहे होंगे। और इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा, इसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा ए स्क्वायर, इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, इसका भी मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, इसका भी ए स्क्वायर। तो मैग्नीट्यूड सब सरफेसेस का A square A square A square होगा। अरे बात समझ में। तो टोटल सरफेस इसके पास कितने हैं, छः, तो छः डायरेक्शन इसके पास होगा। अरे बात समझ में। और सबका अलग-अलग डायरेक्शन होगा। तो इस तरीके से हम लोग एरिया वेक्टर डायरेक्शन डिसाइड कर रहे होंगे। तो थ्री डी ऑब्जेक्ट्स के लिए इम्पॉर्टेंट है ये जानना कि कितने सरफेसेस से मिलके बना है, और ये आगे काम भी आएगा। जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये आगे रिलेटेबल है, इसीलिए हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। फालतू की बातें हम लोग इसलिए डिस्कस नहीं कर रहे हैं कि हम लोग एरिया वेक्टर स्टार्ट कर दिए या पढ़ना शुरू कर दिए, हमारे काम की है इसीलिए हम लोग पढ़ रहे हैं। आ रही बात समझ में? तो I think यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। अभी गॉस लॉ स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी गॉस लॉ की भूमिका बनाई जा रही है, ठीक है ना। हम लोग इंट्रोडक्शन अभी पढ़ रहे हैं कि उसमें जो भी एंटिटी यूज हो रही हैं सबको इंडिविजुअल रूप से पहले पढ़ रहे हैं, उसके बाद से हम लोग उसको क्लब करके एक जनरलाइज इक्वेशन तैयार करेंगे जिसको गॉस लॉ हम लोग बोल रहे होंगे, ठीक है ना। एक थ्योरम तैयार कर रहे होंगे, मैथमेटिकल थ्योरम है, तो लिख लो इसको, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
चलो एरिया वेक्टर हम लोग देख चुके हैं। अब एक वर्ड आता है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। इलेक्ट्रिक फ्लक्स जिसको हम लोग फाई से डिनोट करेंगे और यहाँ इलेक्ट्रिक लिख देंगे। तो बेसिकली ये है क्या, एक मेजरमेंट है, ठीक है ना। कोई एक एरिया दिया गया है, कोई एक सरफेस है, ठीक है ना, उसको इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस में रख दिया गया है। आ रही बात समझ में? जैसे मान लो इस बोर्ड से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल रही हैं, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस का बीम इस बोर्ड से निकल रहा है बाहर के तरफ, और हम क्या किए, अपना हाथ यहाँ पे रख दिए, अपना पाम यहाँ पे रख दिए, और तो क्या हो रहा होगा कि कुछ फील्ड लाइंस इसके बगल से गुजर जा रही होंगी और कुछ फील्ड लाइंस इसको क्रॉस करके गुजर रही होंगी। तो इलेक्ट्रिक फ्लक्स बेसिकली क्या है कि जितनी फील्ड लाइंस इस पाम से होकर गुजर रही हैं उनका काउंटिंग ही बेसिकली फ्लक्स कहलाता है। तो ऐसा तो होगा नहीं कि सर फील्ड लाइंस इसमें से अरबों करोड़ों निकल रही होंगी और हम बैठ करके एक एक फील्ड लाइंस को काउंट कर रहे होंगे, one two three four five six seven eight. तो फील्ड लाइंस तो एरो के फॉर्म में तो हम लोग रिप्रेजेंट करते ही हैं, लेकिन इसको काउंट करने का हमारे पास मैथमेटिकल वे है। हम लोग मैथमेटिक्स के हेल्प से फील्ड लाइंस को काउंट कर सकते हैं। तो बेसिकली क्या है कि अगर कोई फील्ड लाइंस गुजर रही है और ये मान लेते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस गुजर रही है और एक एरिया इसमें हम रख दिए हैं, एक सरफेस इसमें रख दिए हैं, तो इस सरफेस से जितनी फील्ड लाइंस गुजर रही हैं उसी को फ्लक्स बोल देते हैं। तो बेसिकली इलेक्ट्रिक फ्लक्स का डिफिनीशन अगर कोई पूछे तो क्या बता रहे होगे, number of count of electric field lines crossing a given area. बस इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, इलेक्ट्रिक फ्लक्स बोलते हैं। यानी कि फील्ड लाइंस का काउंटिंग, कितने फील्ड लाइंस इस को पार करके गुजर रही हैं। अब देखो, अगर हम मैथमेटिक्स की बात करें तो जो फ्लक्स होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा एरिया के, ठीक है सर। अगर हम बड़ा एरिया लेंगे तो ज़्यादा नंबर ऑफ फील्ड लाइंस, ये हमेशा नंबर ऑफ फील्ड लाइंस सोचना है, बड़ा एरिया लेंगे तो ज़्यादा नंबर ऑफ फील्ड जाएंगे तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ही, ऑब्वियस है सर, कोई दिक्कत नहीं है। और क्या हो जाएगा, जो फ्लक्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड के, ठीक है सर। इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, कोई दिक्कत नहीं है सर, क्योंकि फील्ड लाइंस जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा गुजरेगा। अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में निकल रहा है फील्ड लाइंस, इधर से इधर से पांच फील्ड लाइंस निकल रहा है, तो बेसिकली पाँच में से दो चार इसमें से गुजर रहा होगा, इसमें से करोड़ों निकल रहा है, उसमें से बहुत ज़्यादा अरबों निकल रहा है तो बहुत ज़्यादा गुजर रहा होगा, ठीक है सर। और तीसरी बात कि जो फ्लक्स होगा ये ओरिएंटेशन पे भी डिपेंड कर रहा होगा। जो तुम सरफेस रखे हुए हो, जो तुम एरिया रखे हुए हो, उसके ओरिएंटेशन पे भी डिपेंड करेगा। अगर हम इस हाथ को, अगर फील्ड लाइंस इस बोर्ड से निकल रही हैं, अगर हम इस हाथ को ऐसे रखे हुए हैं, यानी कि अपन एरिया वेक्टर, जो मेरे हाथ का एरिया वेक्टर है वो ये है, ये एरिया वेक्टर है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर के तरफ आ रही, तो maximum number of field lines मेरे हाथ से गुजर रही होगी। अगर हम अपने हाथ को ऐसे कर दें तो एरिया वेक्टर ऊपर हो गया ना, और फील्ड लाइंस इधर हो गई, तो फ्लक्स कितना गुजर रहा होगा मेरे हाथ से, ये सब ऊपर ऊपर पार कर जा रहा होगा ना, हाथ से कोई फील्ड लाइंस गुजर ही नहीं रहा होगा। तो ओरिएंटेशन पे भी डिपेंड करता है। ओरिएंटेशन का मतलब cos theta, cos theta basically orientation हो गया। यानी फ्लक्स तीन बातों पे डिपेंड करता है, एरिया पर डिपेंड करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी पर डिपेंड करता है और ओरिएंटेशन पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? एरिया पे डिपेंड करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी पर डिपेंड करता है और ओरिएंटेशन पे डिपेंड करता है। अब प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हटा दो तो क्या बन रहा होगा फ्लक्स, कौन सा, इलेक्ट्रिक वाला, क्योंकि एक फ्लक्स मैग्नेटिक भी होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस भी हम लोग पढ़ रहे होंगे, वहाँ पे भी फ्लक्स की बात हो रही होगी। अभी हम लोग इलेक्ट्रिक फ्लक्स की बात कर रहे हैं। इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या हो जाएगा, ई ए कॉस थीटा, और इलेक्ट्रिक फील्ड भी एक वेक्टर क्वांटिटी है और एरिया भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। अगर दो वेक्टर क्वांटिटी है तो क्या ए डॉट बी को ए बी कॉस थीटा नहीं लिखा जा सकता है? तो यही तो लिखा गया है ना, और दोनों वेक्टर क्वांटिटी है। तो फ्लक्स को, इलेक्ट्रिक फ्लक्स को किस तरीके से लिखा जा सकता है, ई डॉट ए, यानी scalar product of electric field vector and area vector. Cross product यानी कि स्केलर प्रोडक्ट। इसका मतलब ये हुआ कि जो फ्लक्स है वो स्केलर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, क्योंकि बेसिकली स्केलर प्रोडक्ट ही तो है, ए डॉट बी, तो ये स्केलर ही तो हुआ। तो flux is a scalar quantity, और फॉर्मूला क्या निकल के आया, ई डॉट ए, ठीक है ना, लिख लो। अब इसको हम ये भी लिख सकते हैं E dot D A, integration E dot D A, ठीक है ना। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड कांस्टेंट होगा तो इसको बाहर निकाल लेंगे। तो ये बेसिकली एक जनरलाइज्ड फॉर्मूला हमारे पास आया है, E dot D A. Flux क्या हो जाएगा, ई डॉट डी ए, लिख लो इसको, फाइनल रिजल्ट यही आया ई डॉट डी ए। और फ्लक्स क्या हो सकता है, फ्लक्स हो सकता है प्लस हो सकता, पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है, जीरो हो सकता है। अरे बात समझ में। सबसे पहली बात कि स्केलर है, पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो हो सकता है। और यूनिट क्या है, यूनिट बताओ, यूनिट क्या है, यूनिट इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट क्या होता है, newton coulomb, newton coulomb metre square, ये यूनिट हो जाएगा। तो लिख लो इन बातों को।
और इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, फ्लक्स का मतलब बेसिकली मतलब क्या हुआ कि number of field lines, number of, number of field lines crossing an area. बस ये इंपॉर्टेंट है, जो बोर्ड पे लिखे हैं वही इंपॉर्टेंट है, सबका सारांश यही है, क्रक्स ऑफ द स्टोरी यही एक दो तीन चार पाँच, पाँच बातें हैं, लिख लो इसको और अच्छे से याद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इस पे और विस्तृत चर्चा कर रहे होंगे फ्लक्स के बारे में, ठीक है ना, और इसको रिलेट कर देंगे हम लोग गॉस लॉ से। गॉस लॉ का इसमें बहुत ज़्यादा यूज है क्योंकि हम लोग अभी इंग्रेडिएंट्स पढ़ रहे हैं गॉस लॉ का, ठीक है ना, और सबको समाहित करके एक इक्वेशन तैयार करेंगे जिसको गॉस लॉ हम लोग बोल रहे होंगे, ठीक है। तब तक पढ़ते रहो, धन्यवाद।